आपकी तरह बहुत सरे लोग इलेक्ट्रिक स्कूटर लीना चाते हैं लेकिन अपने बजट में बहुत सरे लोगों को यही लगता है कि इलेक्ट्रिक स्कूटर उनके बजट के बाहर है लेकिन ऐसा नहीं है आज के इस वीडियो में हम आपको 50,000 के अंदर मिलने वाले सूपर अमेजिंग लेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में बताने वाले तो एंड देक इस वीडियो को जरूर देखे लेटेस्ट इवी अपडेट्स के लिए पावर टॉक्स को सब्स्राइब करना न भूले तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले बात करेंगे कोमा की X2 वॉक जिसकी बैटरी कैपेसिटी है 72 वाल्ट 2230 AH इसका चारजिंग टाइम करीबन 6-8 घंटे का है जिसमें ये आपको 85 किलोमीटर पर चार्ज की रेंज देगा ये एक self-start e-scooter है जो की rear drum और front disc brake के साथ आता है अब बात की जाए cost की तो इसका एक शोरूम प्राइस एप्रॉक्स 47,000 का है Bounce Infinity E1 इसकी बात की जाए तो इससे पावर मिलती है 1500 BLDC मोटर से जो 4 घंटे के चार्जिंग टाइम पर 85 किलोमीटर पर चार्ज की रेंज देती है इसमें front और rear wheel दोनों में disc brake दी गई है ये push button के साथ साल Bluetooth जैसे additional feature भी देती है साथी 3 साल की battery warranty भी इसमें आपको मिल रही है जिसका एक शोरूम प्राइस है एप्रॉक्स 45,000 एवानी स्कूटर ये अपनी रेंज में सबसे smartest e-sकूटर है जिसमें 215 वाल की BLDC मोटर यूज़ है जो आती है 48 वाल 20H बैटरी कैपसिटी के साथ इसका चार्जिंग टाइम 6 से 8 घंटे का है इसमें आपको 65 किलोमीटर पर चार्ज की रेंज मिलेगी सेल्फ स्टार्ट होने के साथ-साथ इसमें आपको रियर और फ्रंट दोनों में ड्रम ब्रेक्स का इस्तेमाल किया गया है साथी इसकी प्राइस की बात करें तो इसका एक शोरूम प्राइस एप्रॉक्स 45,000 रुपीज है कुमा की X1 जिसकी बैटरी कैपसिटी 60 वाल 2230 AH है इसका चारजिंग टाइम करीबन 6 से 8 घंटे का है जिसमें ये आपको 85 किलोमीटर पर चार्ज की रेंज देगा ये एक सिल्फ स्टार्ट E स्कूटर है जो की रियर ड्रम और फ्रन डिस ब्रेक के साथ आता है जिसका प्राइस की हम बात करें तो प्राइस एप्रॉक्स 45,000 रुपीज तक जाएगा कुमा की XZT-KM जिसकी बैटरी कैपसिटी 60 वाल 2230 AH है इसका चार्जिंग टाइम करीबन 6-8 घंटे का है जिसमें ये आपको 85 किलो मीटर पर चार्ज की रेंज देगा ये एक सिल्फ स्टार्ट E स्कूटर है जो की रियर ड्रम और फ्रन डिस ब्रेक के साथ अविलेबल है जिसका एक शोरूम प्राइस एप्रोक्स 42,500 रुपीस है नेक्स्ट हम बात करेंगे उजास एनरजी इगो की जो 250 वाट की मोटर के साथ अविलेबल है इसमें 60 वाल 20 AH का बैटरी पैक लगा हुआ है वहीं चार्जिंग टाइम की बात करें तो 6-7 गंटे में ये चार्ज हो जाएगा जो आपको 75 किलोमीटर पर चार्ज की रेंज देगा ये पोस्ट टार्ट होने के साथ साथ ये रिमोट स्टार्ट भी है जो की रियर और फ्रन्ट दोनों ड्रम ब्रेक के साथ है प्राइस के हम यह आवर बात करें तो इसका एक शोरूम प्राइस एप्रोक्स 34,880 रुपीज से स्टार्ट होते हुए 39,880 तक जाता है ये सभी स्कूटर आपको सिर्फ 50,000 के अंदर मार्केट में अवेलेबल हो जाएंगे वहीं बात की जाए बड़े ब्रैंड जैसे हीरो इलेक्टरिक की तो उनका प्राइस रेंज जो स्टार्ट होता है वो 59,000 से स्टार्ट होता है आपको हमारे ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेर करें और ऐसे ही देखते हैं ये पावर टॉक्स शुक्रिया